हेलो दोस्तों, नोटिफाई Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP Scholarship 2023-24 के बारे में। फ्रेंड, आप लोग के द्वारा यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा कमेंट किया जाता है, मैं उसका रिप्लाई जो है वहाँ पे नहीं दे पाता हूँ। तो इस वीडियो में आपके द्वारा जो किया गया यहाँ पे क्वेश्चन है, जो वहाँ पे किया गया मतलब कमेंट है, उसका रिप्लाई मैं यहाँ पे देने वाला हूँ। ये जो सेशन है यहाँ पे क्यू एन ए का होने वाला है। तो बहुत लोग को नहीं पता होता है यहाँ पे क्यू एन ए क्या है। क्यू एन ए का मतलब होता है क्वेश्चन एंड आंसर, ठीक है ना। तो ये जो वीडियो होने वाला है ये क्वेश्चन आंसर पर रिलेटेड होने वाला है। आप लोग के द्वारा जो क्वेश्चन किया गया है उसका मैं यहाँ पे रिप्लाई करने वाला हूँ। और बहुत सारे छात्र जो है इस मकसद से यहाँ पे आए होंगे कि आज जो है यानी कि 23 मार्च के डेट में स्कॉलरशिप आया है या फिर नहीं आया है, अगर आएगा तो कब तक आएगा, ठीक है ना। इनके बारे में भी सबसे पहले हम जानकारी देंगे। बस आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग नए होंगे या फिर मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अब फ्रेंड, बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होंगे जिनके मन में ये जानने की जिज्ञासा होगी कि आज की डेट में यानी कि यानी कि 23 मार्च की डेट में स्कॉलरशिप जो है डिस्ट्रीब्यूट किया गया है या फिर नहीं किया गया है। देखिए, आज जो है यहाँ पे स्कॉलरशिप जो है डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया गया है, ऐसा कोई भी कैंडिडेट नहीं मिला है जिसकी स्कॉलरशिप यहाँ पे आई हो, बशर्ते अगर एक आध परसेंट छात्रों को छोड़ दे, ठीक है ना। मतलब मे भी हो सकता है आया होगा एक आध दो परसेंट को हम यहाँ पे इग्नोर करते हैं जो अपवाद के तौर पर होते हैं, बट यहाँ पे जो है आज के डेट में स्कॉलरशिप जो है डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया गया है, ठीक है। तो फ्रेंड, यहाँ पे पहले क्वेश्चन का आंसर आप लोग को मिल गया होगा। सेकंड क्वेश्चन ये आता है कि स्कॉलरशिप जो है अब कब तक आएगी, आज के डेट में नहीं आई, अब यहाँ पे कल पड़ जाएगा संडे, उसके बाद पड़ जाएगा होली, तो यहाँ पे स्कॉलरशिप कब तक आएगी। मैंने मॉर्निंग वाले वीडियो में आपको बता दिया था जो स्कॉलरशिप है यहाँ पे इकतीस मार्च 2024 तक आने वाली है। बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि सर पहले आप जो है यहाँ पे बाईस मार्च बाईस मार्च हमेशा कह रहे थे, अब यहाँ पे क्यों आप इकतीस मार्च कह रहे हैं, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए, मैं अपने एंड से कुछ भी नहीं कहूँगा, मैं अपने मन से क्यों कहूँगा कि यहाँ पे बाईस मार्च आएगा। यहाँ पे मैंने आप लोग को जो है एक टाइम टेबल दिखाया था, टाइम टेबल में यहाँ पे मेंशन किया गया था, जो समाज कल्याण विभाग के द्वारा जारी किया गया टाइम टेबल था, वहां पे साफ साफ मेंशन किया गया था कि जितने भी कैंडिडेट हैं उनकी स्कॉलरशिप 22 मार्च 2024 तक भेज जाएगी, ठीक है ना। अब यहाँ पे उनके द्वारा फिर एक यहाँ पे मतलब नोटिस निकाला गया है, नोटिस के माध्यम से बताया गया है कि आप लोग की जो स्कॉलरशिप है इकतीस मार्च तक आने वाली। मैं नोटिस भी आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है कि जिला पिछड़ा वर्ग कल्याण अधिकारी के उक्त आख्या से सहमत प्रकरण निस्तारी, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए कुछ यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, ठीक है ना, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। और जो लोग अभी टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हुए हैं, टेलीग्राम पे मैं इसका जो है पूरा जो ब्यौरा है मैं वहाँ पे शेयर कर चुका हूँ, ठीक है ना। और मॉर्निंग में ही मैं इसका जो पीडीएफ है वहाँ पे शेयर कर चुका हूँ। जो लोग वहाँ पे टेलीग्राम पे जुड़े होंगे उनको पहले से ही पता होगा इस नोटिस के बारे में। जो लोग नहीं जुड़े हैं उनके लिए मैं यहाँ पे बता देता हूँ। आप लोग यहाँ पे अगर देखेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है कि पात्र छात्रों को शासन द्वारा जारी समय सारणी के अनुसार छात्र छात्राओं को निदेशालय द्वारा धनराशि प्रेषण की कार्यवाही दिनांक 31 मार्च 2024 तक प्रेषित कर दी जाएगी, ठीक है ना। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बात तो की गई ओबीसी वाले कैंडिडेट के लिए, बस बट यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट आएंगे ओबीसी, जनरल, माइनॉरिटी सभी छात्रों के लिए जो डेट है सेम टू सेम रहने वाला है। और 31 मार्च 2024 तक जितने भी कैंडिडेट बचे कुछ होंगे जो यहाँ पे पात्र होंगे, देखिए यहाँ पे भी लिखा हुआ है कि पात्र कैंडिडेट जितने भी होंगे उन सभी छात्रों की छात्रवृत्ति जो है 31 मार्च 2024 तक आ जाएगी। तो जितने भी कैंडिडेट है अभी परेशान मत होइए, थोड़ा सा धैर्य रखिए। चैनल पे अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जो भी यहाँ पे न्यूज नोटिस आता है तो सबसे पहले आपको जो है यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दे दिया जाता है, ठीक है ना। अब ये तो बात रही जो आप लोग जिस मकसद से यहाँ पे आए होंगे, मैंने यहाँ पे आपको जो है दो चीज के बारे में बता दिया है। अब यहाँ पे मैं स्टार्ट करता हूँ जो आप लोग के द्वारा कमेंट किया गया, ठीक है ना। अगर आप लोग जो है कमेंट में इंटरेस्ट रखते हैं, उसके मतलब कमेंट से भी आप लोग को जो है बहुत ज़्यादा Knowledge मिलने वाला है। तो अगर आप लोग चाहें तो वीडियो को वॉच कर सकते हैं, वरना आप लोग जो है यहाँ पे स्किप करके छोड़ सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि आजा जी हैं, इन्होंने कमेंट किया था कि सर मेरा स्कॉलरशिप मतलब स्कॉलरशिप कॉलेज से फॉरवर्ड नहीं हुआ है, ठीक है ना, और दोबारा फॉरवर्ड कब होगा सर, ठीक है। तो जैसे मैं आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन, तो बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके फॉर्म को यहाँ पे कॉलेज ने फॉरवर्ड नहीं किया था, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अपने फॉर्म में करेक्शन किया था, करेक्शन फॉर्म जो है कॉलेज में जमा किया बट कॉलेज ने उनके फॉर्म को फॉरवर्ड नहीं किया, ओके। तो यहाँ पे देखिए जितने भी कैंडिडेट हैं, चाहे general, OBC, SC, ST, minority, ठीक है, अगर आप लोग जो है यहाँ पे पंद्रह मार्च की डेट में, सॉरी पंद्रह फरवरी की डेट में, जैसे कि आप लोग को पता है कि यहाँ पे मतलब पंद्रह फरवरी तक जो करेक्शन पोर्टल है ये ओपन किया गया था, अगर आप लोगों ने करेक्शन किया होगा और आप लोग के फॉर्म को कॉलेज ने फॉरवर्ड नहीं किया होगा तो अब आपके पास कोई भी यहाँ पे मौका नहीं है। जितने भी मतलब जितने भी कैंडिडेट हैं जिनका फॉर्म कॉलेज लेवल से फॉरवर्ड नहीं किया गया है उन सभी छात्रों की छात्रवृत्ति नहीं आने वाली है। आने वाले समय में उनके करेंट स्टेटस में रिजेक्ट वाला रीजन शो कर दिया जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक कैंडिडेट है जिन्होंने कमेंट किया था कि जनरल वालों की कब आएगी, ठीक है ना। देखिए जैसे मैंने कि आपको स्टार्टिंग में ही यहाँ पे बता दिया है, जितने भी कैंडिडेट बचे कुछ हैं general, OBC, minority, SC, ST, ठीक है ना, सभी छात्रों की छात्रवृत्ति जो है इकतीस मार्च 2024 तक उनके बैंक अकाउंट में आ जाएगी, ओके। अब यहाँ पे देखिए एक कैंडिडेट है जिन्होंने कमेंट किया था कि सर पीएफएमएस कब तक वर्क करेगा सर, ठीक है ना। देखिए मैं आप लोगों से ये कहूँगा आप लोग जो है पीएफएमएस के चक्कर में मत पड़िए। पीएफएमएस का जो साइट है यहाँ पे क्रैश हो चुका है। पीएफएमएस पे आपको मतलब ज़्यादा वहाँ पे मतलब टाइम स्पेंड करने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। आप लोग जो है अब निश्चिंत रहिए, अब आपका पैसा जो है आप लोग के बैंक अकाउंट में आने वाला है। पीएफएमएस से ये आप लोग को जो है अंदाजा मिल जाता है कि आप लोग की स्कॉलरशिप आएगी या फिर नहीं आएगी, ठीक है ना। इसके अलावा बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं, होते भी थे, होते भी हैं, ठीक है ना, जिनका यहाँ पे पीएफएमएस पे अमाउंट शो नहीं करता बट उनका स्कॉलरशिप उनके बैंक अकाउंट में आता है, ओके। तो आप लोग पीएफएमएस पे ज़्यादा फोकस मत कीजिए। जो पीएफएमएस है वो जो है अभी क्रैश्ड है और यहाँ पे आप लोग उस पर ज़्यादा डिपेंडेंट मत रहिए, ओके। अब आप लोग का पैसा जो है आप लोग के बैंक अकाउंट में आने वाला, बस थोड़ा सा आप लोग जो है और इंतजार कीजिए। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक कैंडिडेट है जिनका नाम है मानसी बिमल जी, इन्होंने कमेंट किया था कि सर एससी वाले भी बहुत से लोग हैं जिनकी स्कॉलरशिप नहीं आई, ठीक है ना। और आप लोग जो है यहाँ पे जस्ट नीचे आप लोग देख सकते हैं देव कुमार जी हैं, इन्होंने कमेंट किया था कि सर सेकंड इंस्टॉलमेंट कब आएगा एससी एसटी वालों का, प्लीज बताइए, ठीक है ना। अब आप लोग जो है इसको देख के अंदाजा लगा सकते हैं कि यहाँ पे दोनों जो कैंडिडेट है मतलब यहाँ पे स्कॉलरशिप के बारे में बात कर रहे हैं और यहाँ पे एससी और एसटी कम्युनिटी वालों के लिए ही बात यहाँ पे की जा रही है।
एक कैंडिडेट ऐसा है जो यहाँ पे बोल रहा है कि अभी तक जो है एससी और एसटी वाले कैंडिडेट का एक भी पैसा नहीं आया है, बट यहाँ पे जो सेकंड कैंडिडेट है यहाँ पे बोला कि सर हमारा जो है यहाँ पे फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आ गया है, सेकंड इंस्टॉलमेंट कब तक आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका अभी भी यहाँ पे फर्स्ट इंस्टॉलमेंट नहीं आया है। जितने भी यहाँ पे एससी और एसटी कम्युनिटी के मतलब कैंडिडेट हैं उनको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं, जिनका फर्स्ट इंस्टॉलमेंट अभी तक नहीं आया है आप लोग को भी यहाँ पे इकतीस मार्च तक वेट करना है। इकतीस मार्च तक या तो उससे पहले पहले आप लोग का पैसा आप लोग के बैंक अकाउंट में आ जाएगा, ठीक है ना। और जिनका यहाँ पे फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आ चुका है, और आपको यहाँ पे हम बता दें जितने भी यहाँ पे मतलब बहुत अधिकतर यहाँ पे एससी और एसटी कैंडिडेट के मतलब कास्ट के छात्र थे जिनकी स्कॉलरशिप जो है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट इक्कीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक उनके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दी गई थी, ठीक है ना। तो ये लोग जो है सेकंड इंस्टॉलमेंट का वेट कर रहे हैं। सेकंड इंस्टॉलमेंट भी आप लोग का जो है यहाँ पे इकतीस मार्च तक आने वाला है। तो चाहे आप लोग का एक भी इंस्टॉलमेंट ना आया हो या तो आप लोग का एक इंस्टॉलमेंट आ चुका है, तो जितने भी एससी और एसटी वाले कैंडिडेट हैं सभी छात्रों की स्कॉलरशिप जो है इकतीस मार्च तक या तो उससे पहले पहले आप लोग के बैंक अकाउंट में आ जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं राधे राधे जी हैं, इन्होंने कमेंट किया था कि सर हमारा स्कॉलरशिप नहीं आएगा क्या, ठीक है ना। देखिए अगर आप लोग का फॉर्म वेरीफाइड है तो सारे छात्र जो है एलिजिबल हैं स्कॉलरशिप आने के लिए। आपको अपना करंट स्टेटस चेक करना है, अगर आपका करंट स्टेटस वेरीफाइड है तो आपको भी यहाँ पे इकतीस मार्च तक वेट करना है, ठीक है ना। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अक्षय यादव जी इन्होंने कमेंट किया था अभी तक किसी की स्कॉलरशिप आई है या फिर नहीं है, ठीक है ना। देखिए मैं यहाँ पे अगर आपको बता दूं तो यहाँ पे अगर आप लोग जो है ओबीसी कास्ट से बिलोंग करते हैं, अगर आप लोग यहाँ पे जनरल कास्ट से बिलोंग करते हैं और माइनॉरिटी कास्ट से बिलोंग करते हैं, ठीक है ना। अगर आप लोग जो है post matric inter, post matric other than inter के कैंडिडेट हैं तो यहाँ पे मान के चलिए ओनली जो है एक से लेकर दो परसेंट कैंडिडेट ऐसे हैं जिनकी स्कॉलरशिप आई है। उसके अलावा ओबीसी जनरल माइनॉरिटी वाले छात्रों की छात्रवृत्ति नहीं आई है। ओनली जो है यहाँ पे एससी और एसटी वाले कैंडिडेट की जो अधिकतर कैंडिडेट है उनका फर्स्ट इंस्टॉलमेंट यहाँ पे रिलीज किया जा चुका है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे ऊपर आप लोग देख सकते हैं दीपाली यादव जी है, इन्होंने कमेंट किया था कि सर क्या ओबीसी वालों की भी स्कॉलरशिप आएगी? जी हाँ, ओबीसी वालों की स्कॉलरशिप भी अभी आनी बाकी है और जितने भी ओबीसी जनरल माइनॉरिटी वाले कैंडिडेट है उस, उनको जो है अभी इकतीस मार्च तक का वेट करना है, उनकी स्कॉलरशिप इकतीस मार्च तक आएगी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि वंदना विराट जी इन्होंने कमेंट किया था कि छिहत्तर percent OBC B Ed second year scholarship कब आएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे सेम टू सेम वही बात है, आप लोग की स्कॉलरशिप जितने लोग बचे कुचे हैं, अब यहाँ पे आप लोग का एक ही आंसर है कि जितने कैंडिडेट हैं जो लोग ये पूछ रहे हैं कि हमारे स्कॉलरशिप कब तक आएगी, तो सारे कैंडिडेट को इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक का वेट करना है। इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक आप लोग की जो स्कॉलरशिप है आप लोग के बैंक अकाउंट में आने वाली है, ठीक है। चाहे आप लोग बीएड कर रहे होंगे, चाहे आईटीआई कर रहे होंगे, चाहे डिप्लोमा कर रहे होंगे, चाहे पॉलिटेक्निक कर रहे होंगे, कोई भी कोर्स आप लोग कर रहे होंगे, सभी छात्रों को इकतीस मार्च तक का वेट करना है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग जो है ऊपर देख सकते हैं, यहाँ पे संगम शुक्ला जी है, इन्होंने कमेंट किया था कि गत वर्ष मतलब फोर्थ सेमेस्टर में, ठीक है ना, जैसे कि आप लोग को पता है मैंने आप लोग को यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दिया था कि यहाँ पे जो है जो ओबीसी जनरल माइनॉरिटी वाले कैंडिडेट है उनकी स्कॉलरशिप उनके गत वर्ष के परसेंटेज के बेस पे आती है। तो यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट जो है यहाँ पे उनको पता नहीं चल रहा है कि गत वर्ष का मतलब क्या होता है। गत वर्ष का मतलब ये होता है, जैसे मान लीजिए कि आप लोग जो है फर्स्ट ईयर मतलब आप लोग जो है यहाँ पे सेकेंड ईयर में है, ठीक है ना। अगर एग्जाम्पल के तौर पर आप लोग जो है सेकेंड ईयर के कैंडिडेट हैं या तो मतलब थर्ड ईयर के कैंडिडेट हैं या तो फोर्थ ईयर के कैंडिडेट, ठीक है ना। गत वर्ष का मतलब है अगर आप लोग सेकेंड ईयर के कैंडिडेट हैं तो आपका फर्स्ट ईयर में कितना परसेंटेज आया था, ठीक है ना। अगर आप लोग जो है थर्ड ईयर के कैंडिडेट हैं तो आपका जो है यहाँ पे सेकेंड ईयर में कितना परसेंटेज आया था, ठीक है। अगर आप लोग जो है फोर्थ ईयर के कैंडिडेट हैं तो आपका जो है थर्ड ईयर में कितना परसेंटेज आया था, वही आप लोग का जो है गत वर्ष का परसेंटेज होता है जो आप प्रीवियस ईयर में पाए होते हैं, ठीक है ना, पिछली कक्षा में आप लोग जो पाए होते हैं, ठीक है। और फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हाउ मच, ठीक है ना, नाम भी ऐसे रखे हैं हाउ मच, ओके। और इन्होंने कमेंट किया कि इक्यानवे, सॉरी यहाँ पे कमेंट किया है इन्होंने कि इक्यानवे परसेंट है फिर भी स्कॉलरशिप नहीं आई है। देखिए यहाँ पे जो है इक्यानवे परसेंट रहे चाहे निन्यानवे परसेंट रहे, जितने भी कैंडिडेट हैं सभी छात्रों की छात्रवृत्ति जो है एक ही क्राइटेरिया में डाल के उनकी स्कॉलरशिप भेजाएगी, ठीक है ना। जो भी यहाँ पे सामाजिक कल्याण विभाग के द्वारा क्राइटेरिया डिसाइड किया जाएगा उसके अंदर जितने भी छात्र एलिजिबल होंगे सभी छात्रों की छात्रवृत्ति उनके बैंक अकाउंट में आ जाएगी, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो है कुछ आप लोग का चुनिंदा कमेंट था जो मैंने वहां से पिक किया है, और बहुत सारे छात्र रहते थे जो मतलब ऐसा एडिट ऐसा ही कमेंट किए हुए थे, बट मैंने उनको पिक नहीं किया। मैंने यहाँ पे एक एक कमेंट पिक किया जिसे सारे मतलब सारे बच्चों का जो यहाँ पे क्वेश्चन का था, मतलब जो क्वेश्चन था, जो क्वेरी था, उसका जो है आंसर उनको मिल जाए, ठीक है ना। तो आप लोग के अंदर कुछ डाउट हो, कुछ प्रॉब्लम हो तो इस वीडियो के कमेंट के नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं उसको जो है नेक्स्ट वीडियो में आपको जो है यहाँ पे पिक करने मतलब वहाँ पे जो है रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो फ्रेंड ये रही कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। मैं भी जानकारी आपको अच्छी लगी, वीडियो पसंद आएगी, लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and keep watching.